आज मैं आई हूँ राज मेडिकल एजनसी पे यहां पे हम जानेंगे कि अगर हम ठोक का काम करना चाहते हैं मेडिकल स्टोर का तो उसके लिए हमें क्या चाहिए हें किया प्रोसीज определyl होता है कितना इन्वेश्ट करना होता है यह सारी जानकारी आज हम लेंगे इन दोनों से लेंगे यह सर है यह मैम है और काइदे से यह दोनों ही इस सौप को चलाते हैं और यह जितना भी इनका थोक का काम है यह दोनों ही समालते हैं बाकी और भी स्टाप है इनके वो देखते हैं खुसी की बात है यह दोनों ही इस सौ आपको चलाते हैं सारी जानकारी हम इनी से लेंगे चलिए तो वीडियो सुरू करते हैं बिना टाम वेस्ट करें तो गाइज मैंने यहां पर 10 कोशन तयार किये हैं अगर आप थोग विक्रेता बनना चाहते हैं मेडिकल लाइन में तो उसके लिए ऐसे दस कोशन से आप ध्यान से सुनिएगा जो मेरे मैंड में आया अगर आपके भी मैंड में कुछ ऐसे कोशन साते हैं तो आप मुझे सर मैं कोशिस करूंगी आपको देने की तो हम इन से जानते हैं कि क्या क्या प्रोसीजर है और क्या हमें करना चाहिए सबसे पहले यह दोनों अपना इंटोड़क्शन देंगे उसके बाद हम वीडियो स्टार्ट करते हैं यह बहुत अच्छी बात है और इनके सर पर आप चुन्नी देख रहे होंगे यह गाओं के हैं लेकिन तब ही देखो इनके हजबनेले फुल सपोर्ट करते हैं यह बहुत अच्छी बात है आप लोग कोई अपने वाइफ को सपोर्ट करें अगर कोई अबने वाइफ को सपोर्ट नहीं करता है तो प्लीज आप उन लोगों को सपोर्ट करिए देखो इन्हों ने भी काफी अपने वाइफ को सपोर्ट करते ही And Sir Sir, and Ma'am, जो मेरा पहला कॉशन है क्या experience होना चाहिए हमें medical store जो जम थोग का काम करना चाहते हैं तो इसका क्या experience होना चाहिए इसके लिए तीन साल का experience होना जरूली होता है ताकि से तीन experience होता है यह पता चल जाता कि माल कैसे खरीते हैं कैसे बेगते हैं आच्छा कम से कम तीन साल का experience होना जरूली होता है बीफर्मा की डिप्लोमा की जरूरुत होती है लुक्य तरह जो तीश्वा कोश्चन आप से अगर हम ठोग काम करना चाहते हैं मेडिकल लाइन में तो हमें किसने पैसे लगाने पर तेंट कितना करना परता है कम से कम और ज्यादा ज्यादा इसमें कम से कम हम मार्केट के लिए क सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो क्या उसके लोकेशन माइन होता है इसमें अईसा तो के लिए कोई लागेशन मानने नहीं होता है ताकि अच्छेर काम होता है तो उनको तो मार्करट में रोड पे बढ़ने भड़ने होता है तो आपना अपना सेप जिगा देखो कहीं पर जहांपे पर हमारा कोई कॉई कस्टुमर आए लिख निकने उसकी गाड़ी के स्ता हो बहा पर तो इसकी वज़े से अपना हॉलसेल का बिसिंस करने एक सेप जी थी कुछ नहीं चाहिए यानि की इसके लिए लोकेशन मांने नहीं बस आपका मतलब जो आपको लोग जानने चाहिए कि महा पर थोग भीरता है है चाहे आप घड़ पर क्यूं नहीं आपस समाल लेकर जाएंगे जिस असलिमीरा उनने हो कि अगर आप नहीं हो ठीक या मैम नहीं नहीं हो तो नों के पास डौकुमेंट्स है लेकिन अगर आप दो तो फैमिली मेंबर्स को नहीं चला सकता है तो इसको हमारा अपनी सौप को सीमाल सकते हैं अच्छा यानि की जो डॉकुमेंट्स होते हैं वो होना जरूरी है यह यह काम करने के लिए चाहिए तोक करें यह आप फुटकर का काम करें इसके लिए डॉकुमेंट्स को आगे सकते हैं यदि हमें अपने बिजनिस को आगा बढ़ाना चाहते हैं तो हमें किसी कंपनी की डिस्ट्रीबूटर बढ़ना जरूरी होना चाहिए उससे क्या होता हमें यदि जब हम किसी कंपनी का डिस्ट्रीबूटर बनते हैं तो हमाई कंपनी अपना ही बंदे प्ते JK। सब्सक्राइब मसमें खृता सब्सक्राइब कहा सब्सक्राइब मेसे आठ से 10 % मार्जन होता है हमारा अच्छा आठ से 10 % कोश्यन ये आठ वा कोषिशन है क्या ढेकल के थोग बिकुरेता है तो कि आप यह?? के विखना भीक येeping पूर पुस्मेटिक प्लाज कि एक उसका इनकम लिख शाय कर सकते हैं मेरे नौवा कुश्यन एका जैसे हमा एकस्पायर हो जाते हैं धिर उसका व्यवाय क्या कर सकते हमक्तना बड़ता यह वापिस चला जाता है क्यूंकि दवाय क्पर जो जा जाती है तो पेचे से कंपनी मार्जन काफी जाता देती है तो इस वचे से जैनलिक दवाइपसी नहीं होती है जो लाज का कोशन बनाओ क्यूंक निज राओ कोशन है कि मैं पराम अूंतर होते हैं इसा इसे मैंध ंब एक जैनरिक और पैटैनल की मेंडिशन और पेटेंट माते हैं हाई कोस्ट की जो जेनरिक मेंडिशन होती है थोड़े हमें कम सस्ती मिल जाती है और जो पेटेंट दवाई होते हैं वो महंगी मिलती है लेकिं दोनों में यह अंतर जो महंगी दवाई होते हैं वह असर भी अच्छा करती है उनका इफेक् यह दोनों difference हैं तो मैं अगर यह जो जो सथा वाला द्वाई होता है इसे हमें सेल कढ़ने से फिर कोई लुक्सान तो नहीं है देखो पबलिक में इन्सान सब गरेके होते हैं तो जो जो पर पर गरीब होते हैं उनको जेनरीक द्वाई मिल जाते हैं जानली को खरीद खरीद प अगर आप नॉर्मल मेडिकल स्टोर खोलना चाहते हैं तो आप राज मेडिकल एजनसी से दवाई पर्चेस कर सकते हैं यहां से आपको अच्छे रेट पे दवाईयां मिल जाएंगी और आपको जो भी हैल्प की जोद होगी यह आपको जरूर हैल्प करेंगे ऐसा इनों ने कहा है कोई भी दिक्कत आती है नमर होगा आप फोन पर बात भी कर सकते हैं या आपको कोई रेट जानना होगा तो आप इनसे बात करके आ सकते हैं बाकी मैं नमर और एड्रेस डिस्केशन बॉक्स में दूँगी आप एवार देख लेना मैंने वीडियो में आपको बता तो दिया है लोगों से पूछ के 10 कोशन जो मेरे माइंड में आए अगर आपके भी माइंड में कुछ ऐसे कोशन आते हैं तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं या तो मैं आंसर दे दूँगी या अगर मैं आंसर नहीं दे सकती तो यह आपको और गाइज कुछ अगर मिस्टेक हुई हो तो उसे इग्नॉर कर देना क्योंकि यह कोई आर्टिस्ट नहीं है ना इन लोगों को इस बारे में नॉलेज है क्योंकि इन्होंने जो भी बताया ठीक है मुझे बहुत अच्छा लगा इन्होंने पहली वर बातचीत की पहली वर कैम तो गाइज अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो पे लाइक करें सब्सक्राइब करें प्लस कमेंट करें प्लस सेर करें कमेंट भी ज़रूर करें आ तो गाइज सब्सक्राइब करने के साथ यार ना बैल आइकन दबादना ताकि मेरा कोई भी आने वाला वीडियो उस झाल झाल